Hello everyone, welcome to Vidyashri Acedemy. I hope you are doing well. आज हम डिस्कस करने वाले हैं रोजगार निर्माण के पेपर में जो 3 अप्रैल को आया था, उसमें हिस्ट्री के इम्पॉर्टेंट एमसीक्यू जो कि MPPSC से लेकर सारे एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है, काव्य शैली का प्राचीनतम नमूना किसके अभिलेख में मिलता है? यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, रुद्रदामन, अशोक, राजेंद्र प्रथम या चंद्रगुप्त। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? रुद्रदामन में, रुद्रदामन का जो अभिलेख है उसमें काव्य शैली का प्राचीनतम नमूना देखने के लिए मिलता है। हमें पढ़ने के साथ साथ याद भी करना है क्योंकि अब जो है वो 21 मई काफ़ी नज़दीक है, तो उसके लिए हमें अपना बेस्ट से बेस्ट प्रयास करना है और एग्जाम को क्वालिफाई करना है। समुद्रगुप्त की सैनिक उपलब्धियों का वर्णन किस अभिलेख में मिलता है? यहाँ पर ऑप्शन है एरण में, प्रयाग में, गया में या नालंदा में। यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा प्रयाग। प्रयाग अभिलेख से समुद्रगुप्त की क्या मिलती हैं? सैनिक उपलब्धियों का वर्णन मिलता है। बात अगर हम करते हैं एरण की, तो याद रखिएगा ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। ये सागर के अंतर्गत आता है, सागर में इसके प्रमाण मिलते हैं और इसमें क्या है, सती प्रथा के जो साक्ष्य हैं वो किस अभिलेख से प्राप्त हुए हैं? एरण अभिलेख से प्राप्त हुए हैं और MPPSC ये क्वेश्चन पूछ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चचनामा। चचनामा सिंध का इतिहास है। निम्न में से मूल रूप से किस भाषा में ये लिखा गया है? MPPSC यूपीएससी में ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ऑप्शन दिए गए हैं फारसी, हिब्रू, अरबी या संस्कृत। यहाँ पर राइट आंसर होगा फारसी, सॉरी यहाँ पर राइट आंसर होगा अरबी। अरबी भाषा में चचनामा सिंध का इतिहास लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतवर्ष के लिए इंडिया शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हेरोडोटस, मेगस्थनीज, एरियन या स्ट्रैबो। राइट आंसर होगा जो हम इंडिया इंडिया बोलते हैं, ये सबसे पहले इंडिया शब्द का प्रयोग हेरोडोटस के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्थल से रोमन के सिक्के प्राप्त हुए हैं? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको एकदम स्किप इनको नहीं करना है। किस स्थल से रोमन के सिक्के प्राप्त हुए? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा अरिकमेडु। अरिकमेडु से रोमन के सिक्के प्राप्त हुए थे। विक्रमांकचरितम के रचनाकार कौन है? कल्हण, वेदव्यास, वाल्मीकि या बिल्हण? राइट आंसर होगा बिल्हण के द्वारा विक्रम विक्रमांक चरित्र जो है लिखा गया था। तो बिल्हण विक्रम ऐसे आप याद कर सकते हैं। किस वेद के बारे में प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति की सूचना मिलती है? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऋग्वेद के बारे में वैदिक युग की संस्कृति की जानकारी मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुरापाषाण युग में मनुष्य द्वारा की गई सबसे बड़ी खोज कौन सी थी? आग को जलाना, कुंभकार की चाक, धातु उपकरण या पहिए का निर्माण। राइट आंसर होगा यहाँ पर आग को जलाना पुरापाषाण युग में मनुष्य के द्वारा की गई सबसे बड़ी खोज या इन्वेंशन था।
निम्नलिखित में से कौन सा स्थल प्रागैतिहासिक चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है? भीमबेटका, बाहा, अजंता या अमरावती। तो बात हो रही है यहाँ पर चित्रकला की, और जब भी प्रागैतिहासिक चित्रकला की बात हो तो आंसर क्या होगा? भीमबेटका होगा। भीम भीमबेटका को यूनेस्को हेरिटेज में कब शामिल किया गया? ये मध्य प्रदेश के किस जिले के अंतर्गत आता है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंगा के मैदान में मानव बस्ती के प्राचीनतम अवशेष कहाँ मिलते हैं? यहाँ पर बात की जा रही है, ऑप्शन है बागौर, कालपी, आदमगढ़ या टेरी। तो याद रखिएगा जो मानव बस्ती के अवशेष हैं गंगा के मैदान की बात करते हैं तो वो मिलते हैं कालपी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के किस शैलाश्रय से सर्वाधिक चित्र प्राप्त हुए हैं? लेखनिया, भीमबेटका, घाघरिया या आदमगढ़। तो पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि भीमबेटका जो है यहाँ पर शैल चित्र मिले हैं जो काफ़ी प्राचीन है और इसलिए इसको यूनेस्को हेरिटेज में भी शामिल किया गया है। सिंधु घाटी सभ्यता के किस क्षेत्र से एक उन्नत जल प्रणाली के प्रमाण मिलते हैं? आप समझ गए होंगे आंसर क्या होगा, धोलावीरा, आलमगीर, कालीबंगा या लोथल। तो धोलावीरा, धोलावीरा अभी क्यों चर्चा में रहा था ये भी आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। और ये क्वेश्चन चूंकि करंट अफेयर से रिलेटेड है इसलिए हिस्ट्री से रिलेट करके आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सिंधु घाटी सभ्यता के किस क्षेत्र से एक उन्नत जल प्रणाली के प्रमाण मिले हैं? तो आंसर होगा धोलावीरा। और लोथल जो क्या था, तो लोथल एक बंदरगाह था। मांडा किस नदी के किनारे स्थित है? तो मांडा जो है वो चेनाब नदी के किनारे स्थित है। हड़प्पा काल का तांबे का रथ किस स्थान से प्राप्त हुआ है? ऑप्शन है रोपड़, बनावली, दैमाबाद या राखीगढ़ी। यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा कि जो दैमाबाद, दैमाबाद से क्या मिला है? हड़प्पा कालीन जो है वो रथ देखने के लिए हड़प्पा कालीन तांबे का रथ मिला है दैमाबाद से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस हड़प्पा कालीन स्थल से पुजारी की प्रस्तर मूर्ति प्राप्त हुई है? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो से हड़प्पाकालीन स्थल की पुजारी की मूर्ति पत्थर की प्राप्त हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस पशु के अवशेष हड़प्पा संस्कृति से प्राप्त नहीं हुए हैं? तो घोड़ा, हाथी और गाय के अवशेष तो हड़प्पा संस्कृति में मिलते हैं, किंतु शेर, शेर का कोई भी साक्ष्य हड़प्पा संस्कृति से प्राप्त नहीं हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ किसे कहा जाता है? तो इजी क्वेश्चन है ये, सामवेद को क्या कहा जाता है? तो भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ कहा जाता है। अगर पूछा जाए कि सबसे प्राचीन वेद कौन सा है तो आंसर होगा ऋग्वेद। और सबसे लास्ट में कौन सा वेद लिखा गया है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताने वाले हैं।
किस किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था? याद रखिएगा यहाँ पर नहीं पूछा गया है तो आंसर क्या होगा? तमाकू, क्योंकि गेहूं, जौ और चावल का ज्ञान था, लेकिन जो तमाकू है वो भारत में लाने वाले थे पुर्तगाली। तो याद रखिएगा कि वैदिक काल के लोगों को तमाकू का कोई भी ज्ञान नहीं था। प्राचीन काल में निस्क किसे कहा जाता था? MPPSC का क्वेश्चन है ये। जो स्वर्ण आभूषण होते थे उन्हें निस्क कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उपनिषद काल के राजा अश्वपति शासक थे, किसके शासक थे वो? तो कैके, कैके के उपनिषद काल के राजा अश्वपति शासक थे कैकेयी के। निम्न में से वह दस्तकारी कौन सी है जो आर्यों द्वारा व्यवहार में नहीं लाई गई थी? पॉटरी, मृदभांड, आभूषण, बड़ईगिरी या लोहारगिरी। तो लोहारगिरी को दस्तकारी प्रथा के अंतर्गत आर्यों ने नहीं लेकर आया था। कर्म का सिद्धांत किससे संबंधित है? इजी क्वेश्चन है ये। न्याय से, मीमांसा से, वेदांत से या वैशेषिक से? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा जो कर्म का सिद्धांत है वो क्या है? मीमांसा से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि काशी और लिच्छवी का विलय मगध साम्राज्य में किसने किया था? बिंबिसार ने, अजातशत्रु में, अजातशत्रु ने, उदयन ने या शिशुनाग ने? तो राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? अजातशत्रु। जो सारे शत्रुओं पर जो विजय करना चाहता है तो काशी और लिच्छवी का विलय अजातशत्रु के द्वारा किया गया था। महाजनपद काल की श्रेणियों के संचालक को क्या कहा जाता था? तो श्रेणियों का संचालक किसे बनाया जाएगा? जो श्रेष्ठ से श्रेष्ठ होगा। मीन्स यहाँ पर आंसर क्या होगा? श्रेष्ठिन को श्रेणियों का, महाजनपद काल की श्रेणियों का संचालक माना जाता था। गृहस्पति का अर्थ महाजनपद काल में क्या होता है? तो याद रखिएगा गृहपति, गृहपति का अर्थ महाजनपद काल में क्या होता है? धनी किसान से है। पिटक किसकी रचना है? बौद्ध पिटक की बात की जा रही है। तो ये रचना किस भाषा में लिखी गई है? तो भाषा है यहाँ पर पाली। ये भी याद रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है क्योंकि गौतम बुद्ध जी से रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सांची के स्तूप किस कला की मूर्ति का निरूपण है? तो सांची का स्तूप जो है वो बौद्ध धर्म से रिलेटेड है और 1989 में सांची को यूनेस्को हेरिटेज साइट में शामिल किया गया है। अभी सांची क्यों चर्चा में है? क्योंकि मध्य प्रदेश का जो पहला सोलर सिटी बनने वाला है वो है सांची। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सातवाहनों के समय में किस मुद्रा का प्रचलन, किस मुद्रा की धातुएं सर्वाधिक थी? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा सीसा। एस से याद रखिएगा, सी, सीसा ऐसा लिखते हैं और यहाँ पर आएगा सातवाहन, तो सा सा से आपको याद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित राजवंशों में किसका उल्लेख संगम साहित्य में नहीं हुआ है? तो यहाँ पर आंसर जो होगा कदम्ब। चोल, चेर और पांड्य का उल्लेख संगम वंश के रिस्पेक्ट में मिलता है, लेकिन जो कदम वंश है उसका जो संबंध है वो संगम वंश से नहीं है। किस नाटक के कुछ अंश अढ़ाई अठाई दिन का झोपड़ा, अढ़ाई होगा यहाँ पर, अढ़ाई दिन की झोपड़ी की मस्जिद की दीवारों में दिखाई देता है।
यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं हरिकेली, नागानंद, मालती माधव या उत्तर रामचरित्र। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा हरिकेली। हरिकेली एक ऐसा नाटक है जिसके कुछ चित्र या अंकन अढ़ाई दिन के झोपड़े की मस्जिद में दिखाई देते हैं। ग्यारहवीं सदी के भारत का दर्पण किस रचना को कहा गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, याद रखिएगा। किताब उल हिंद एक ऐसी किताब जो पूरे हिंद का दर्शन कराती है, ऐसे याद कर सकते हैं क्योंकि दर्पण में तो हम खुद को देख सकते हैं। तो भारत का दर्पण किसने लिखी है? भारत का दर्पण किस रचना को कहा जाता है? तो किताब उल हिंद को भारत का दर्पण कहा जाता है। अब किताब उल हिंद के रचनाकार कौन है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताने वाले हैं। मुगल सम्राट अकबर के द्वारा किसको जरी कलम की उपाधि से अलंकृत किया गया था? यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं मोहम्मद हुसैन, पीर सैयद, मोहम्मद खां या अब्दुल समद। याद रखिएगा मोहम्मद हुसैन जी को क्या कहा गया था? इनको जरी कलम की उपाधि अकबर के द्वारा दी गई थी। मुगल काल में निम्नलिखित बंदरगाहों में से किसे बाबुल मक्का द्वार कहा जाता है? यहाँ पर बाबुल नहीं होगा, यहाँ पर काबुल होगा। काबुल मक्का द्वार कहा जाता है। तो राइट आंसर यहाँ पर होगा सूरत। शिवाजी के अष्टप्रधान का जो सदस्य विदेशी मामलों की देखरेख करता था, मीन्स फॉरेन अफेयर के मामले देखता था, वो क्या कहलाता था? तो वो कहलाता था सुमंत। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। वांडीवास के युद्ध की बात करते हैं तो ये हुआ था 1760 में। तो अंग्रेजों का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था ये पूछा गया था। तो वांडी वॉश, इसमें क्या हो गया था? एकदम दुश्मन का वॉश हो गया था। मीन्स कैसे होगा? बहुत अधिक कूटा होगा, मतलब सर आयर कूट। सर आयर कूट ने अंग्रेजों का नेतृत्व किया था और किसको हराया था ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे। महात्मा गांधी ने सबसे पहले सत्याग्रह क्रियाविधि कहाँ पर शुरू की? आप सभी को इसका आंसर पता होगा। आंसर होगा 1917 में चंपारण। तो राजेंद्र जो शुक्ल जी थे उनके आग्रह पर महात्मा गांधी सबसे पहले सत्याग्रह करने के लिए चंपारण आए थे। साउथ अफ्रीका में महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित प्रथम पत्रिका का नाम, प्रथम नहीं पूछा गया है, प्रकाशित पत्रिका का नाम क्या है? तो राइट आंसर होगा इंडियन ओपिनियन। इंडियन ओपिनियन जो पत्रिका है वो महात्मा गांधी के द्वारा साउथ अफ्रीका से प्रकाशित की गई थी। फ्री हिंदुस्तान किसने लिखा है? तो फ्री हिंदुस्तान लिखा है किसने? फ्री में हम क्या देखते हैं? तारक मेहता। जब भी आप फ्री फोकट के टाइम में बैठे रहते हैं तो आप तारक मेहता का उल्टा चश्मा लगा लेते हैं, देख लेते हैं मीन्स चैनल पर। इसका मतलब क्या होगा कि फ्री हिंदुस्तान बुक किसने लिखी है? तारकनाथ दास ने। ये जस्ट हम याद करने के अकॉर्डिंग ऐसा रिलेट कर रहे हैं। झंडा गीत किसके द्वारा गाया गया? तो श्यामलाल गुप्त जी के द्वारा झंडा गीत गाया गया। अब झंडा गीत कहा किसे जाता है? जनगण मन को या वंदे मातरम को? ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे। मध्य प्रदेश में गौड़ वंश का अंतिम शासक कौन सा था? तो अंतिम शासक कौन होगा? नाहर शाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नागवंश के सिक्के कहाँ से मिलते हैं? तो नागवंश, नागवंश ऐसा लग रहा है कि भारत में तो इसका नाम नहीं सुना है, ये पक्का पक्का विदेश से आया होगा। मतलब नागवंश के जो सिक्के मिलेंगे वो कहाँ मिलेंगे? वो मिलेंगे विदिशा में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोह युग के धूसर चित्रित मृत भांड मध्य प्रदेश में कहाँ मिलते, कहाँ से मिले हैं? तो याद रखिएगा भिंड और मुरैना से साक्ष्य मिले हैं चित्रित मृत भांड के। ऐतिहासिक स्थल चित्रकूट कहाँ है? सतना में, छतरपुर में, टीकमगढ़ में या शाजापुर में? याद रखिएगा यहाँ पर राइट आंसर होगा जो ऐतिहासिक स्थल है चित्रकूट वो सतना में स्थित है। मध्य प्रदेश में प्रथम ताम्रवस्ती के साक्ष्य कहाँ पर मिलते हैं? तो ये कायथा से सबसे पहले क्या है, ताम्रवस्ती मीन्स कॉपर जो सिटी है उसके साक्ष्य मिलते हैं। पनगुरारी की गुफाएं, पनगुरारी से निम्न में से क्या प्राप्त हुआ है? गुफाएं, शिलालेख, पाषाणकालीन साक्ष्य या भित्ति चित्र। तो आंसर होगा शिलालेख। मंधाता नगरी की स्थापना किस शासक के द्वारा की गई? इजी क्वेश्चन की कैटेगरी में आता है ये क्वेश्चन। मुचकुंद के द्वारा मंधाता नगरी, जिसे वर्तमान में ओमकारेश्वर नाम से जाना जाता है, उसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अशोक ने विदिशा के श्रेष्ठी की पुत्री से विवाह किया, वो कौन थी? श्री देवी थी। होलकर ने अपना राज्य कहाँ पर स्थापित किया? तो इसका आंसर आप सभी जानते होंगे, आपने अहिल्याबाई होलकर, मल्हार राव होलकर, इन सभी का नाम सुना होगा। तो होलकर ने अपना राज्य कहाँ पर स्थापित किया? आंसर होगा इंदौर। महाराजा छत्रसाल की मृत्यु के उपरांत मध्य प्रदेश कितनी रियासतों में बट गया था? तो आंसर होगा छः। ये कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे, हिस्ट्री के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यदि आपने प्रीवियस ईयर पेपर, यूपीएससी के पेपर या अन्य स्टेट पीसीएस के पेपर अगर लगाए होंगे तो आपको समझ में आ गया होगा ये वही क्वेश्चन है जो लगातार विभिन्न एग्जामों में पूछे गए हैं। अगर आपको मेरा प्रयास अच्छा लग रहा है तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आपको चैनल के और वीडियोस भी देखने हैं और अपने दोस्तों तक शेयर करना है। Thank you so much. पढ़ते रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत।